हाई कैस्ट स्वागत आप सभी का टेक्निकल एट लांस में विलियास दोस्तो थोड़े दिनों पहले ही ओपो ने एवेंजर्स एड गेम मुवीज के रिलीस के साथ अपना ओपो एफिलेवन प्रो एवेंजर्स एड गेम एडिशन लॉंच किया था तो वहीं सेमसंग ने अग सबसे पहले बात करते दोनों के डिस्प्ले की ओपो एफिलेवन प्रो एवेंजर्स एंड गेम स्मार्टपॉन 6.5 फूल एच्डी प्लस पैनरोमिक डिस्प्ले के साथ आता है और इसका आस्पेक राशियो 19.9 है वहीं सेमसंग A70 में 6.7 इसकी सेनेमेटिक एंफिनिटी डि प्रोसेसर ओपो एफिलेवन प्रो में ओक्ता कोर का मीडिया टेक हेलियो P70 प्रोसेसर दिया गया है यह स्मार्टपॉन आउट ओप बोक्स एंडुड 9.0 पाइपर बेस्ट कलर और 6.0 पर चलता है तो वहीं गेलेक्सी A70 में 2.0 GHz का ओक्ता कोर क्वालकॉम स्नेप ड्रेग 6.0 प्रोसेसर है इस स्मार्टपॉन में एंडुड 5.0 बेस्ट वन युई दिया गया है तीसरा दो पॉइंट होए कैमेरा ओपो एफिलेवन प्रो स्मार्टफॉन में 16 मेगापिक्सल का पोप अप सेल्पी कैमेरा दिया गया है और बैक साइड में 48 मेगापिक्सल के के मेरा दिया गया है प्राइमरी के मेरे में एक कंपनी ने आर्टिफिशल इंटेलिजेंस बेस्ट सीन ओप्निमाजर दिया है जो बहतर तस्वीरों को ओटोमेटिक क्लिक करता है उसके बाद आते बैटरी पर तो ओपो एफिलोन प्रो में 4020 एमेज की बैटरी है जिसके साथ वूस फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी मिलता है जबके गलेक्सी A70 की बैटरी 4500 एमेज की है और ये सूपर फास्ट चार्जर सपोर्ट कर दिया गया है अगर दोनों की कीमत की बात करें तो ओपो एफिलोन प्रो आवेंजर्स एंडगेम एडिशन सिर्फ एक ही में मिलता है ये स्मार्टपॉन 6GB रेम और 128GB इंटर्नल स्टोरिज के साथ मिलता है इस एडिशन की कीमत 27,990 रुपे जबके सेमसंग गलेक्सी A70 6GB 108GB वेरियंट की कीमत 28,990 रुपे रखी गई है तो दोस्तो कमेंट में जुरूर बताएगा आपके इसाब से कौन है बेतर ओपो A11 Pro Avengers Edition या फिर सेमसंग गलेक्सी A70 तो दोस्तो आज के लिए इतना है अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और सेर धरूर कीजिएगा और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए